हे गाइस, कैसे हैं आप? आज बनाएँगे बहुत ही टेस्टी यम्मी से विंटर स्पेशल, समर स्पेशल कह लीजिए चाहे विंटर स्पेशल कह लीजिए गाइस। राजमा चावल एवरग्रीन हर किसी के फेवरेट होते हैं, बच्चों के तो खास करके ये फेवरेट होते हैं गाइस। तो मैं इसके एक से दो तरीके बताऊंगी आपको बनाने के, आपको जो से तरीके से ज़्यादा पसंद आएंगे उस तरीके से बनाइएगा। बहुत ही जल्दी मिनटों में सीक्रेट्स बताऊंगी आपको किस तरीके से आप बना सकते हैं इन राजमा को फटाफट, पंजाबी तड़के वाले करारे चटपटे। तो Sunday special कहिए चाहे सैटरडे स्पेशल कहिए, क्या कहना पसंद करेंगे गाइस आप मुझे कमेंट करके बताइए। एकदम घुले घुले यम्मी tasty rajma chawal, एकदम ढाबा स्टाइल, रेस्टोरेंट स्टाइल, चाहे तो शादियों में जो जाकर हम खाते हैं ना, बच्चे बड़े खुशी खुशी खाते हैं राजमा चावल। कहीं पे कुछ भी मिल रहा हो बच्चे तो राजमा चावल ही खाते हैं। तो गाइस जहाँ मैंने ले लिया है चित्री वाले राजमा जो होते हैं ना, एक होते हैं kashmiri rajma आते हैं रेड रेड कलर के, हमने जो चित्री वाले लिए हैं जो राजमा पंजाब में अक्सर खाए जाते हैं क्योंकि जो बहुत ही जल्दी घुल जाते हैं और गाढ़े गाढ़े थिकनेस वाली gravy इसकी बनती है, बहुत जल्दी पक जाते हैं ये राजमा गाइस। देखिए मैंने रात भर इनको भिगो दिया था, 200 से 250 ग्राम मैंने राजमा लिए थे। जब आप रात भर भिगो देंगे ना तो राजमा की तासीर बहुत ही बढ़िया हो जाती है और हेल्दी हो जाते हैं ये राजमा, खाने में हमें जल्दी पच जाते हैं जब हम भिगो करके कोई भी चीज़ को बनाते हैं। तो गाइस देखिए जहाँ पे मैंने ले लिया है एक चॉपर, उसके अंदर मैंने 2 से 3 प्याज ले लिए थे, थोड़ा सा अदरक, हरी मिर्चें और साथ में लहसुन की 8 से 10 कलियाँ। आप लहसुन स्किप करना चाहते हैं, नहीं घर में खाते तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप पंजाबी तड़के के साथ बना रहे हैं, पंजाबी तड़के वाले राजमा चावल बना रहे हैं तो फिर रा-, ज़रूर डालिएगा लहसुन गार्लिक को। तो देखिए गाइस मैंने डाल दिया, अब मैं पीस लूँगी। तो गाइस कई बार होता है ना खड़ा पर में मसाला हमारा खड़ा खड़ा रह जाता है, यानी प्रॉपर नहीं पिसता। जब आप दोबारा से लगा करके इसको हल्का सा टैप करेंगे और ये मसाला बहुत बढ़िया पिस जाता है जब हल्का सा शेक करेंगे। तो गाइस देखिए इसी तरीके से मैं टमाटर तीन ले लिए हैं, खट्टे वाले टमाटर ले लिए हैं गाइस, देसी वाले। अगर जो मिलते हैं ना दूसरे वाले जिसमें मिठास नहीं होते, सैलड वाले टमाटर, वो मत लीजिएगा गाइस। तो जहाँ पे मैं आपको मेन टिप देती हूँ, खट्टे वाले टमाटर यूज़ करिए, बहुत ही राजमा बढ़िया बनेंगे। तो मैंने एक पैन ले ली, उसमें डालेंगे कुकिंग ऑयल, साथ में डाल देंगे अजवाइन, जीरा, साथ में मेथी दाना डाल देंगे, बहुत ही हजम बाई नहीं लगेगा। और साथ में अजवाइन भी डाल देंगे और हींग भी डाल देंगे गाइस। हींग से क्या होगा, बाई बादी नहीं करेंगे, राजमा हैवी होते हैं ना, फिर एकदम हल्के से हो जाते हैं जब अजवाइन और मेथी दाना डालेंगे आप। काली मिर्ची भी डाल दी और 2 लौंग डाल दी और साथ में दालचीनी का टुकड़ा डाल दिया और बड़ी इलायची भी डालिएगा गाइस। साबुत मसाले जो भी डालना चाहते हैं आप डालिएगा ज़रूर, एक से एकदम फ्लेवर निकल करके आएगा। तो जहाँ मैं डाल दूँगी लहसुन, अदरक और प्याज वाली हरी मिर्ची वाली पेस्ट। देखिए गाइस 2 से 3 मिनट लगातार भूनेंगे, इसको ज़्यादा नहीं भूनेंगे गाइस। और इसी के साथ मैं डाल दूँगी टमाटर की प्यूरी, जो हमने 3 टमाटर खट्टे टमाटर की प्यूरी बनाई थी। देखिए एकदम बढ़िया वही पंजाबी फ्लेवर आएंगे, खड़े खड़े मसाले आएंगे। एक होता है बिल्कुल पीस देते हैं, मैंने पहले भी 2 वीडियोस डाली हैं आपको राजमा की, आप वो भी देख सकते हैं। तो गाइस वो मेरी पुरानी वीडियोस थी, तब मेरे को इतना एक्सपीरियंस नहीं था।
लेकिन फिर भी अच्छी वीडियो मैंने वो बनाई हुई है अलग से, दोनों डिफरेंट तरीके से मैंने राजमा वो वाले भी बताए हैं आपको, वो भी देख सकते हैं। तो गाइस देखिए एकदम Punjabi tadka वाले राजमा बन गए हैं। देखिए कितना बढ़िया घी रिलीज़ हो गया है। Masala टमाटर एकदम बढ़िया सा भुन चुका है। तो जहाँ डाल देंगे लाल मिर्ची पाउडर, टू टेस्ट डालिएगा क्योंकि हरी मिर्ची भी डाली है। तो जहाँ कलर देने के लिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दूँगी और साथ में डाल देंगे हल्दी पाउडर और साथ में गरम मसाला घर का तैयार किया हुआ और धनिया पाउडर और नमक टू टेस्ट डाल दूँगी। गाइस देखिए बढ़िया सा इसको बनाएंगे भून भून करके, देखिए एकदम फटाफट बन जाएंगे। हमने कोई राजमा उबाले नहीं है guys, as it is rajma रात भर जो भिगोए थे उसी को मैंने वॉश करके अच्छी तरह से देखिए रख लिया था और पानी जो हमने साफ सा था वो हम इसी राजमा में यूज़ कर देंगे। देखिए अब मैं क्या करूँगी, पाँच से दस मिनट लगातार इस gravy के अंदर हम इन मसालों में राजमा को भून लेंगे बिना उबाले हुए। देखिए गाइस पाँच से दस मिनट में ये एकदम gravy में अंदर रिड्यूस हो जाए, क्योंकि नमक भी नहीं अभी हमने कोई भी डाला था पहले। तो गाइस जब नमक के साथ जो मसाले अंदर रिड्यूस, जैसे नमक रिड्यूस हो जाता है ना राजमा के अंदर, जब राजमा के साथ हम पकाते हैं, उसी तरह सारे मसालों के फ्लेवर इसके अंदर रिड्यूस हो जाएंगे। देखिए एकदम बढ़िया सा कलर निकल के आ गया है गाइस। देखिए तो गाइस अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ व्हाट्सएप पे शेयर भी कर दीजिएगा। देखिए गाइस अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही है तो लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए गाइस कैसी recipe है। अगर आप कुछ मेरे से पूछना चाहते हैं, जैसे कि कोई नई recipe पूछना चाहते हैं, कुछ बनवाना चाहते हैं, तो मेरे को फेसबुक पे फॉलो करके उसमें कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। तो गाइस देखिए राजमा बहुत ही अच्छी gravy में पक चुके थे। अब मैं इसको एक कुकर में शिफ्ट कर दूंगी। बढ़िया सा इसके अंदर जूस लगाएंगे, यानी रसा लगाएंगे। जो हमारे टमाटर का पानी था ना गाइस, gravy वाला बर्तन था, उसी को धो करके अच्छी तरह से डाल देंगे। सारी gravy का मसाला इसके अंदर आ जाएगा। गाइस यहाँ पे पाँच से छः सीटी लगवाएंगे फुल गैस के ऊपर, यानी दस मिनट हम फुल गैस पे पकाएंगे, दस मिनट हम सिम गैस पे पकाएंगे। देखिए बीस मिनट के बाद खोलेंगे कुकर को ठंडा होने के ऊपर। देखिए बढ़िया सी gravy हमारी तैयार हो चुकी है राजमा की। हल्का सा प्रेस करेंगे कड़छी के साथ, जिससे कि गाढ़े थिकनेस वाले राजमा बढ़िया से पके हुए हैं। देखिए गाइस एकदम बढ़िया gravy. तो गाइस देखिए जैसे हमें होता है ना घी रिलीज़ ऊपर होता है राजमा बाजार में ढाबे वालों में आता है, तो आप दस मिनट जब ढक्कन लगा के रख देंगे ना, पूरा देखिए घी रिलीज़ हो गया ना ऊपर, सिर्फ दस मिनट के अंदर ही घी रिलीज़ हो जाता है जैसे आप बंद करके रखते हैं। अदरवाइज़ हमें लगता है कि राजमा में घी कहाँ गया, तो ऊपर से डालना चाहते हैं देसी घी, एक चम्मच दो चम्मच डालिए। जब गाइस राजमा पक रहे थे दूसरी तरफ मैंने चावल भी तैयार कर लिए थे, safed chawal वाले उबले हुए चावलों के साथ खाइए rajma chawal, खाइए खिलाइए। Aapki kitchen Neeru Walia को लाइक भी कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। देखिए इस Punjabi tadka वाले ढाबे वाले बना दिए हमने, साथ में रिंग्स रख दिए प्याज के, साथ में एक हरी मिर्ची करारी तड़के वाली बढ़िया सी खाइए खिलाइए। Aapki kitchen Neeru Walia को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। देखिए कितने बढ़िया राजमा पक चुके हैं, एकदम घुले हुए, कोई कहेगा भी नहीं आपने इनको उबाला है नहीं उबाला है। तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.